तेवारों का मौसम और मिठाईयों की मांग अपने लिए और अपनों के लिए लेकिन सावधान मू मिठा करने के चक्कर में कहीं लेने के देने न पड़ जाएं तेहारों के मौसम में मिठाईयों के लिए दूद की मांग बढ़ जाती है जिसका फायदा उठाते हैं ये मिलावट खोर दूद का दूद और पैसे का पैसा के चक्कर में ये लोग जनता की सहत से खिलवार करने से भी नहीं चूपते आपको बताते हैं ये मिलावट खोर कैसे बनाते हैं दूद ये है शैंपू जो नहाते वक्त काम आता है लेकिन इससे दूद भी बनता है कैसे बस देखते जाईए ये तीनों शक्स दूद बना रहे हैं इसके लिए पहले एक बड़े से बरतन में थोड़ा सा शैंपू डाला और फिर रिफाइन डॉइल देखते ही देखते ही ये मिक्स्चर सफेद पेस्ट में बदल गया फिर इसमें मिलाया गया आधा किलो दूद इसे गाढ़ा करने के लिए चीनी का बुरादा मिलाया गया और फिर एक बाल्टी पानी लो बन गया दूद आधा किलो दूद दस किलो में बदल गया ऐसी ही जगों से हजारों किलो नकली दूद हलवाईयों के यहां पहुँचता है और फिर इससे बनती हैं मिठाईया अब सुनिये ये लोग ये काम क्यों करते हैं सब देखो अब एक तो नौकरी तो है इना जी और दूसरी एक और बात अब दूद के रेट कम मिलने हैं और कैसे भी दूद हमने के बनानों सुरू करते हैं कम पैसा में ज़्यादा दूद बन जावें और वाते अपने याय भी मिला दें असली भी मिला दें दोनने मिला कर बेग दें ग्रावटी सही आ जा जाए और कोई पैचानी ना सके उतनों ही माव़ा निकले उतनों ही घीवन अगो यह हमें हम तो सब जगे ऐसी बना में और ऐसी बेग दें हाँ दिवारी पैसा बहुत ज़्यादा बड़ जाब है तो असली दूद कहां ते लाँ है अब हलवाई मांगें तो हलवाई अनको भी ऐसी दूद दे में वो तो खुद केम है जी ऐसो ले आओ कहीं से भी लाओ जी दूद हमा कितने देर में ये करीब 10 किलो दूद बन जाता है आपका जाए दस मिनट में 10 मिनट में माल लो सब काम कम्पलीट गराटी और आटीज सब काम से दस किलो दूद तयार और कितना दूद बना लेते हैं दिन बन में दूद बनाने का एक और फार्मूला है इन मिलावट खोनों के पास और इन है इसके लिए आधा किलो दूद की भी ज़रूरत नहीं इजी है न जो हम आप कपड़े दूने के लिए इस्तेमाल करते हैं यहाँ इसका इस्तेमाल दूद बनाने के लिए हो रहा है साथ में है सिंघारे का आटा, रिफाइन डॉयल, खाने का सोडा, मिल्क पौडर, ग्लुकोज और थोड़ी सी इलाइची कपड़े धोने की बाल्टी में बारी बारी से यह सब मिलाया गया यहाँ इस सारे सामान को भेटने के लिए एक मशीन भी है, ताकि नकली दूद को देखकर पहचाना न जा सके ऐसे एक एक घर में हर रोज सौ किलो तक नकली और जानलेवा दूद बन कर बाजार में पहुँचता है यह सारा दूद हलवाई के हां मिठाई बनने के लिए ही नहीं जाता, हमारे और आपके घरों में भी पहुँचता है चाय बनाने से लेकर बच्चों को पिलाने तक के काम आता है लेकिन इन्हें इस सबसे क्या मतलब अपनी जेब गर्म होनी चाहिए चाहे कोई मरे या जीए और यह फॉर्मूला मैंने उस वक्त सीखा था जब यह डेरी वालोंने इसको बनाना प्सुरू किया था और दूद की कमी होती चलिए दूद की कमी कुछ देखने के बाद में इसकी और ज्यादे प्रोग्रस होई और प्रोग्रस होने के बाद में इसकी इतनी डिमांड बढ़ गई कि त्योहरों पर इतनी डिमांड बढ़ती है कि इसका मावा बनता है और मावा बुलन सेर से बनके सिधा गिलनी जाता है जिसमें जो क्याना में रस्ते में जितनी भी परेशानिया होती है वो सब पैसे के बहल पर सौल हो जाती है वैसे तो ये काला धंदा साल भर चलता है लेकिन दिवाली के वक्त जब दूद की मांग आसमान चूरे ही होती है तब इस गोरक धंदे में और तेजी आजाती है कमाल ये है कि दूद की गुनवत्तम आपने वाली ये मशीन भी कई बार इनके आगे नाकाम हो जाती है बिना मिलावट के दूद की ग्रेविटी 26 आनी चाहिए लेकिन मिलावट इस तरह से होती है कि नकली दूद की ग्रेविटी भी 26 के आसपास होती है कभी कभी तो 28 भी हो जाती है और अफसोस जनता समझती है कि ये तो प्योर दूद से भी प्योर है सफेद दूद का काला कारोबार ये सिलसिला चला तो सालों से आ रहा है लेकिन खास करके दिवाली के वक्त में इनकी मांग काफी बढ़ जाती है और इससे बने मेवे और मिठाईयां हमारे और आपके घर में पहुंचती है इसका कारोबार करने वाले लाखों का मुनाफ़ा कमाते हैं बिना इस बात की फिक्र किये कि हमारे और आपके सिहत पेज़ का कितना बुरा असल हो रहा है बुलन शहर से मनीश और मदल्लाल के साथ शारिख खान इंडिटीवी इंडिया